हेलो एबरीबन मैं हुरूची और डोईट बितुरूची में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगे कि आप एक सिंपल फेस मास्के कैसे बना सकते हैं तो आए देखते हैं मैं आज एक प्लेट की हेल्प से मास्की कटिंग करूँगी तो साड़े आट इंच की प्लेट है यह एक कपड़ा ऐसी रख लेंगे इस पर प्लेट रखेंगे और हम मार्किंग करेंगे और जो हमने मार्किंग की है उस पर हम कटिंग कर लेंगे अब इसको हम फोल्ड करेंगे एक बार और फोल्ड कर देंगे अब हमने इसको फोल्ड कर लिया हम इसकी कटिंग करेंगे तो जितने भी फोल्ड है वहां बहां पर हम कटिंग कर देंगे यहां पर भी कटिंग करेंगे यहां पर दो फोल्ड है अब हम सिलाई करेंगे इस तरीके से दूसरी को पर रख देंगे और जो गोलाई की तरफ है उस तरफ हम सिलाई करेंगे मैं अस्वी धागे से सिलाई कर रहे हूं आप सिलाई मसीन से भी सिलाई कर सकते हैं और जो हमारा दूसरा इसा हम इस पर भी सिलाई कर लेंगे मैंने या पर सिलाई कर ली है अब दौनों हिस्सों को हम जोड़ेंगे जोडने के लिए जो सीधे हिस्से हैं उनको आपस में मिलाएंगे और जो उल्टे हिस्से होंगे हमारे मास्के उनको हम उपर रखेंगे और इस तरीके से यहां से यहां तक सिलाई कर देंगे थोड़ा सा हिस्सा हम छोड़ देंगे जिससे कि हम अपने मास्क को सीधा कर सकें थोड़ी सी दूरी करके सिलाई करेंगे और इस तरीके से पूरी सिलाई कर लेंगे और हम अपने मास्क की दूसरी साइड भी सिलाई कर लेंगे मैंने अपने मास्क पर तौनों साइड सिलाई कर लिया मैंने यहाँ पर थोड़ा सा हिस्सा छोड़ दिया था स्टार्टिंग में वहां से हम इसको अपने मास्क को सीधा कर लेंगे इस तरीके से आप देख सकते हैं मास्क सीधा कर लिया है आप इस पर प्रेस करेंगे अब हम मास्क में इलास्टिक लगाएंगे तो इलास्टिक यहाँ पर पतली वाली ली है इसकी लंबाई रखी है शाथ इंच के दो टुकडे लेंगे दोनों तरब मास्क में लगाने के लिए आप इलास्टिक को बड़ा भी रख सकते हैं और गांठ बान सकते हैं इस तरीके से इनारी पर हम इलास्टिक लगाएंगे और यहाँ पर सिलाई कर लेंगे यह मास्क में 10 साल के बच्चे के लिए बना रही हूं अगर आपको एडल्ट के लिए मास्क बनाना है और तीनेजर के लिए मास्क बनाना है तो उसके का मेजर्मेंट होगा वो मैं अपने दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में लिग दूंगी वह जरूर प्रेस कर दें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रैस कर दें